अगर आपका सैलरी पैकेज 10 लाख रुपए है और आप अपनी कमाई का बड़ा हिस्सा टैक्स के रूप में दे रहे हैं तो सावधान हो जाइए। शायद आपको लगता होगा कि टैक्स बचाने का कोई रास्ता नहीं है, ऐसे में टैक्स देना ही सही है, तो आप गलत हैं। इतना ही नहीं, आपका सैलरी पैकेज दस लाख पचास हज़ार रुपये भी है तो भी आपको एक रुपये भी टैक्स नहीं देना होगा। जी हाँ, आइए जानते हैं क्या है पूरा गणित। अगर आपकी सैलरी दस लाख पचास हज़ार रुपये है तो सबसे पहले स्टैंडर्ड डिडक्शन के रूप में सरकार की तरफ से दिए जाने वाले पचास हज़ार को घटा दीजिए। इस तरह अब आपकी टैक्सेबल इनकम दस लाख रुपए हो गई है। इसके बाद अब धारा अस्सी सी के तहत एक लाख पचास हज़ार रुपये आप क्लेम कर सकते हैं। इसमें बच्चों की tuition fees, PPF, LIC, EPF, mutual fund और होम लोन का मूलधन शामिल कर सकते हैं। इस तरह यहाँ आपकी टैक्सेबल इनकम आठ लाख पचास हज़ार रुपये रह जाएगी। इसके बाद धारा अस्सी सी सी डी एक बी में नेशनल पेंशन स्कीम में पचास हज़ार रुपये का निवेश करना होगा। इसके बाद आपकी टैक्सेबल इनकम आठ लाख रुपए रह जाएगी। अब income tax की धारा चौबीस बी में दो लाख रुपए तक होम लोन का ब्याज क्लेम कर सकते हैं। इस तरह अब आपकी टैक्सेबल इनकम घटकर छः लाख रुपए रह जाएगी। income tax के सेक्शन अस्सी डी में आप अपने परिवार, पत्नी और बच्चों के लिए पच्चीस हज़ार रुपये का मेडिक्लेम इंश्योरेंस क्लेम कर सकते हैं। इसके अलावा वरिष्ठ नागरिक माता-पिता के लिए पचास हज़ार रुपये का इंश्योरेंस प्रीमियम भी क्लेम कर सकते हैं। इस तरह कुल पिचहत्तर हज़ार के हेल्थ इंश्योरेंस को क्लेम करने के बाद आपकी टैक्सेबल इनकम घटकर पाँच लाख पच्चीस हज़ार रुपये रह जाएगी। अब आपको अपनी टैक्सेबल इनकम पाँच लाख पर लाने के लिए पच्चीस हज़ार रुपये किसी संस्था में या ट्रस्ट में डोनेट करने होंगे। इसे आप आयकर की धारा अस्सी जी में क्लेम कर सकते हैं। पच्चीस हज़ार रुपये का डोनेशन देने के बाद आपकी इनकम घटकर पाँच लाख रुपए पर आ जाएगी। अब आपकी टैक्सेबल इनकम पाँच लाख रुपए हो गई है। ढाई लाख से पाँच लाख रुपए तक की आय पर पाँच प्रतिशत के मान से आपका टैक्स बारह हज़ार पाँच सौ रुपये बनता है, लेकिन सरकार की तरफ से इस पर छूट है। ऐसे में आपको कोई भी टैक्स नहीं देना है, यानी कि अब आपकी टैक्सेबल इनकम जीरो हो चुकी है। इसी तरह के और भी जानकारी भरे वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब जरूर करें इस चैनल को।